Everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस समय दीक्षा पोर्टल पर कई सारे प्रशिक्षण एक साथ चल रहे हैं। उसी में से एक प्रशिक्षण आपका है ऑनलाइन Spoken English Course, जिसे अंग्रेजी माध्यम परिषदीय विद्यालय तथा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के शिक्षकों के लिए अनिवार्य किया गया है। इस कोर्स को भी हमें करना है। दोस्तों, इस कोर्स में कुल जो है 21 पार्ट हैं और एक पार्ट में पाँच पाँच छः छः मॉड्यूल दिए हैं। तो दोस्तों, मैं आपके लिए अब तक तीन पार्ट का वीडियोस बनाकर डाल चुका हूं और ये चौथा पार्ट ले आया हूं, part four pronoun all modules. और इसमें मॉड्यूल्स में जितने भी असेसमेंट के क्वेश्चन हैं वो क्वेश्चन मैं आपके सामने लाया हूं। आप इनको देख लीजिए और देख करके जो है आप अपनी तैयारी बना लीजिए और आप इस प्रशिक्षण को भी धीरे-धीरे पूर्ण करते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम शुरू करते हैं जो है part four online Spoken English Course pronoun, और देखते हैं कि इसमें कितने मॉड्यूल हैं और उनके जो है क्या-क्या क्वेश्चन आए हैं। Assessment one, module one, pronoun, personal pronoun. ये असेसमेंट पर्सनल प्रोनाउन पर आधारित है। आइए दोस्तों देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन है। देखिए, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, now please read the sentences and point out the personal pronoun. यहाँ पर देखिए एक सेंटेंस दिया हुआ है, इसे पढ़ना है। The teacher said today I will talk to you about tigers and how are they so important to us. यहाँ पर आपको पर्सनल प्रोनाउन छांटना है। तो आप जानते हैं कि पर्सनल प्रोनाउन जो होता है वो I, we, he, she, it, you, they ये होता है। तो इनमें से क्या क्या है, आई है, यू है, आप देख पा रहे हैं, दे है और अस है। अर्थात आपका जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर थर्ड दिख रहा है, आई, यू, दे, एस, ये राइट है। अगला क्वेश्चन है, now please read the sentences and point out the personal pronoun. Sentence क्या है देख लीजिए। The sportsman complained that the equipment was spoiled and it could not be used. यहाँ भी पर्सनल प्रोनाउन आपको ढूंढना है। तो पर्सनल प्रोनाउन यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, देखिए इट दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर सिर्फ इट दिख रहा है, तो यहाँ पर हमारा इट हो गया पर्सनल प्रोनाउन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, now please read the sentence and point out the personal pronouns. यहाँ भी पर्सनल प्रोनाउन आपको देखना है। She decided to give him, तो सी हो गया, हिम हो गया, और आगे बढ़ेंगे तो आपको ही मिलेगा, इट मिलेगा एंड हर मिलेगा। यानी ये आपको पांच यहाँ पर दिख रहे हैं, सी, हिम, it और हर। सी है, हिम है, ठीक है, और पर्सनल प्रोनाउन में ही भी है, लेकिन यहाँ पर हमें ही तो नहीं दिखा। ऊपर देखिए, ऊपर वाले ऑप्शन में सी, हिम, it, हर, यही चार दिए हैं। यहाँ पर इन्होंने ही नहीं दे रखा है, इनको ही भी देना चाहिए था। तो यही ऑप्शन यहाँ पर हम टिक करने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि इसी में पर्सनल प्रोनाउन है और आगे पर्सनल प्रोनाउन हमें नहीं दिख रहा है। इस तरह से तीन क्वेश्चन थे दोस्तों और ये तीनों क्वेश्चन हो गए हैं। आइए स्कोर देख लेते हैं।
ये देखिए आपका स्कोर है थ्री आउट ऑफ थ्री। अब आगे चलते हैं और अगले मॉड्यूल में चलते हैं। Assessment module two pronoun possessive pronoun. यहाँ पर हमें पजेसिव प्रोनाउन से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखना है और उन्हें सॉल्व करना है। पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा है, please tick on the correct sentences. She never shares hers book with other children. She never shares her book with other children. तो यहाँ पर दोस्तों पजेसिव प्रोनाउन यहाँ पर हर है, जैसे आई का माई, वी का आवर, सी का हर होता है, तो यानी हर सही है, हर सही नहीं है। आपका जो है ये ऑप्शन नंबर सेकंड आपका यहाँ पर राइट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, please tick on the correct sentences. If you can't find your sweater wear hers. If you can't find your sweater wear hers या वियर हर। यहाँ वियर हर गलत है, वियर हर्स का मतलब उसका स्वेटर पहनना है, तो वियर हर्स आपका सही है यहाँ पर, ये आपका पहला ऑप्शन राइट है। फिर अगला है, please tick on the correct sentences. As soon as we paid the money the house become ours, became ours. As soon as we paid the money the house became our. Our और आवर्स, आवर्स यहाँ पर राइट है, आपका पहला ऑप्शन आपका सही होगा। फिर अगला है, please tick on the correct sentences. At the end of an application we write yours faithfully. At the end of an application we write yours faithfully, यानी नीचे वाला जो योर्स है ये अपस्ट्रॉफी लगा है, ये सही नहीं है, ऊपर वाला आपका योर्स फेथफुली ये आपका राइट है। अगला है, please tick on the correct sentences. These bags are there. There सही नहीं है यहाँ पर, these bags are theirs होना चाहिए, आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पर राइट है। इस तरह से इसमें फाइव क्वेश्चंस थे दोस्तों, हम लोगों ने फाइव क्वेश्चंस कर लिया। अब आइए देखते हैं इसका स्कोर क्या है। ये देखिए आपका स्कोर फाइव आउट ऑफ फाइव आपको प्राप्त हो गया है। आगे चलते हैं और तीसरे मॉड्यूल में बढ़ते हैं। Assessment module three reflexive pronoun. यहाँ पर आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के बारे में बताना है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जानते हैं जिसका कार्य का एक्शन स्वयं पर रिफ्लेक्स होता है, जैसे माई का माई सेल्फ होता है, सी का हर सेल्फ होता है, ठीक है, ही का हिमसेल्फ होता है, आवर का our self होता है, दे का देमसेल्फ होता है, इट का इट सेल्फ होता है। तो ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है। कार्य का जो इफेक्ट है वो स्वयं के ऊपर आकर के रिफ्लेक्स होता है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, choose the correct sentences. He said allow me to introduce myself. He said myself Rohan, I am a shopkeeper. तो दूसरा यहाँ पर राइट नहीं है, my self से सेंटेंस शुरू नहीं होता है, आपका first option is right here. आगे बढ़ते हैं, अगला है choose the correct sentences. She said my name is Reena, I work as an architect. She said I am Reena, I prepare this design myself. ये आपका दोनों ही राइट है, both one and two. And अगला, अगला क्वेश्चन है Meena and myself went to the zoo. Myself यहाँ गलत है, Meena and I went to the went to watch the film, ये आपका राइट है। इस तरह से ये तीन क्वेश्चन थे दोस्तों, तीनों हो गए हैं। आइए स्कोर देख लेते हैं कि स्कोर क्या है।
देखिए आपका स्कोर थ्री आउट ऑफ थ्री आपको मिल गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं मॉड्यूल फोर की तरफ। देखिए मॉड्यूल फोर रिलेटेड है आपका relative, interrogative and demonstrative pronoun से संबंधित है। ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन आप जानते हैं कि जो रिलेट करता है, और इंट्रोगेटिव जो क्वेश्चन पूछने का काम करता है, और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो संकेतवाचक होते हैं सर्वनाम जैसे दिस, दैट, दीज, दोज, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। तो आइए देखते हैं कि इस पर असेसमेंट क्या आधारित है, क्या जो है क्वेश्चन है। देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, fill in the blanks with the correct pronouns. My cousin photograph I showed you is going abroad. My cousin whose photograph I showed या हुम फोटोग्राफ, तो यहाँ पर हुज आपको फिलअप करना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर आप फिलअप करेंगे हुज, मैं यहाँ पर फिलअप कर दे रहा हूँ हुज। देखिए मैंने यहाँ पर हुज जो है आएगा सही, हुज मैंने यहाँ पर फिलअप कर दिया है। आगे बढ़ते हैं, fill in the blanks with the correct pronouns which are whom. The man you see there is blind. The man which, which तो नहीं आएगा, the man whom you see, तो यहाँ हुम भरना है। यहाँ पर मैंने हुम जो है फिलअप कर दिया है। आगे बढ़ते हैं, fill in the blanks with the correct pronouns. The cyclist was coming very fast ran into a ditch. The cyclist who was coming, तो यहाँ हु भरना है। यहाँ पर हमने हु फिलअप कर दिया है। ये आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे क्या है। अगला क्वेश्चन है, fill in the blanks with the correct pronouns. I swam across the river was flooded. तो रिवर के लिए यहाँ पर निर्जीव है, विच आएगा, विच वाज फ्लडेड, यहाँ विच भरेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर विच जो है फिलअप कर दिया है। आगे बढ़ते हैं, इस तरह से यहाँ पर फोर क्वेश्चंस थे, फोर क्वेश्चंस कर लिए गए हैं। चलिए सबमिट करके स्कोर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, आपका स्कोर फोर आउट ऑफ फोर आपको प्राप्त हो चुके हैं। अब हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और फाइनल असेसमेंट की तरफ। असेसमेंट प्रोनाउन, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। God help those help themselves, God help those who help themselves, यहाँ पर हु आएगा। नेक्स्ट, ये राइट है। आगे बढ़ते हैं, women must have freedom, women must have her freedom, यहाँ पर हर आएगा, ये राइट है। आगे बढ़ते हैं, my pen, my pen won't work, can I borrow yours, यहाँ पर योर्स आपका राइट होगा। ठीक है, फिर next question, the house will be after her father, the house will be hers after her father. ठीक है, यहाँ लेडीज के लिए कहा जा रहा है तो यहाँ पर हर्स आएगा, ये राइट होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, the principal suggested these changes. The principal himself suggested these changes, the principal herself और हिमसेल्फ, क्योंकि प्रिंसिपल तो कॉमन जेंडर है, यहाँ पर आप his self, his, his self लिखा है, ये तो गलत है, हर सेल्फ यहाँ पर सही होना चाहिए, ये आपका सेकंड ऑप्शन इज राइट। इन्होंने इसे गलत बता दिया, जबकि दोस्तों आप देखिए, फिर से मैं इसको, अ, ट्राई अगेन कर देता हूँ। आप देखिए यहाँ पर लिखा क्या है, H I S M S E L, ये तो कुछ होता ही नहीं है। हिमसेल्फ होता तो सही है, लेकिन उस बीच में एस लगा हुआ है, इसलिए ये गलत क्वेश्चन फीडिंग हुआ है। फिर भी चलिए हम इसी को जो है टिक कर देते हैं जो ये कह रहे हैं, और आगे बढ़ते हैं। अब इन्होंने इसको सही कर दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, we should blame and not our fate. We should blame our self and not our fate. Our self यहाँ पर आवर सेल्फ ये वी के साथ आएगा, ये राइट है, इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Is the latest news, what is the latest news, ये आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। फिर आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन है is absent today, who is absent today, यानी यहाँ हु आना है और ठीक है। आगे देखिए अगला question, have you learn poems I taught you the last week, I taught you last week, have you learn those poems, ठीक है। दीज पोएम्स तो नहीं होगा क्योंकि, अ, पिछले सप्ताह की बात हो रही है, तो दोज पोएम्स यहाँ पर आपका राइट होगा। ये इन्होंने इसको गलत कर दिया। चलिए दोस्तों यहाँ दीज लगा लेते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो दीज नहीं सही होना चाहिए किसी भी हालत में, क्योंकि यहाँ पर दूर की बात हो रही है जो पिछले सप्ताह पढ़ाया था, ठीक है। अब ये दीज कह रहे हैं तो हम दीज को टिक कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, is the x-ray you have been looking for, is the x-ray, this is the x-ray, that is the x-ray you have been looking for, जिसकी आप तलाश कर रहे हैं, जो आप ढूंढ रहे हैं, वो एक्सरे यह है, दिस लगाइए यहाँ पर, ठीक है, राइट है। आगे है, आपने इस तरह से टेन क्वेश्चंस अचीव किया है। चलिए स्कोर देख लेते हैं दोस्तों, सबमिट कर देते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपका टेन आउट ऑफ टेन प्राप्त हो चुका है, लेकिन इसमें पूरे में हमें दो क्वेश्चन गलत दिखे हैं दोस्तों। आपको अगर सही लगता है तो लगे, लेकिन मुझे तो गलत दिखा है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, और आगे भी मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस बनाता रहूँगा। आप मेरे चैनल पर बने रहें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।